Welcome to Ayanaaz Kitchen. आज हमने देखिए ये tikka masala बनाया है, chicken_tikka_masala घर पर बहुत ही आसानी से। जो चिकन खाने के शौकीन हैं वो इस इस रेसिपी को बना सकते हैं घर पर और इन्जॉय कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और इसमें हमने ज़्यादा मसालों का भी यूज़ नहीं करा है, एकदम सिंपल तरीके से। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। और आप इसकी लुक देखकर समझ सकते हैं कि कितना अच्छी इसकी लुक आई है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल। और ये देखिए यहाँ मैंने ये चिकन लिया है, वन के जी चिकन है। इसमें से हम दो चीज़ें तैयार करेंगे। यहाँ पर ये मैं मैरिनेट कर रही हूँ। इसमें मैंने वन चम्मच के करीब रेड चिली पाउडर और कोरिएंडर पाउडर, गरम मसाला और दो चम्मच भर के नमक शामिल किया है और फूड कलर है, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है इसमें और हाफ लेमन स्क्वीज़ किया है इसमें। और अब इन सबको मैं अच्छे से चिकन में मिला लूँगी, जिससे एक लेयर चिकन पे अच्छे से चढ़ जाए। और यहीं पर ये दो बड़े चम्मच मैंने इसमें दही शामिल किया है। दही खट्टा नहीं होना चाहिए और रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। और इसको भी बस तीन चार घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी। और आप पर अगर समय नहीं है तो आप दस से पंद्रह मिनट भी रख सकते हैं। और यहाँ पर एक दूसरे कढ़ाई में मैं इनको पीसों को डाल दूँगी और ये gravy बनाने के काम आएगा जो इसका मसाला बचा हुआ है। और यहाँ पर ये दो चम्मच के करीब ऑयल शामिल कर दिया है और मीडियम फ्लेम पे इसको अब हम पकने देंगे जब तक कि ये अच्छे से पक नहीं जाता। और यहाँ पर ये चिकन का काफ़ी पानी रिलीज़ हो चुका है और थोड़ा सा इसको मैं चला दूँगी जिससे कि कोई पीस कच्चा नहीं रह जाए, सारे पीस अच्छे से गल जाएं। और ये देखिए ये चिकन अच्छे से अब पकने पर आ चुका है, भुन रहा है और ऑयल भी हमें अलग से दिख रहा है। और यहाँ पर हमें चेक कर लेना है कि चिकन अच्छे से टेंडर हुआ है कि नहीं। और यहाँ ये मैंने एक पैन ले लिया है कढ़ाई, और इसमें मैंने ऑयल शामिल कर दिया है। और यहाँ पर ये एक मैंने बाय लीफ डाल दिया है और दो ये हरी इलायची शामिल की हैं। और यहीं पर ये एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट भी शामिल किया है। और आप प्लीज़ ये स्टील के चमचे पर नहीं जाइएगा क्योंकि मेरा जो स्टेपलिया है वो टूट चुका है।
और यहाँ पर ये जो मैरिनेट किया हुआ मिश्रण बचा था वो भी मैंने इसमें शामिल किया है। और ये दो चम्मच भर के मैं इसमें कोरिएंडर पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच भर के रेड चिली पाउडर शामिल किया है मैंने। और यहीं पर ये गरम मसाला भी ऐड कर दिया है। वन फोर चम्मच के करीब हल्दी पाउडर है और नमक भी मैंने शामिल किया है। नमक हमें थोड़ा कम ही लेना है क्योंकि चिकन में पहले से ही नमक शामिल है और इनको मैं अच्छे से चला लूँगी। बहुत ही हल्के हाथ से चलाना है हमें इसको। और यहाँ पर अब ये मैं दही शामिल कर रही हूँ। और गैस की फ्लेम हमें कम रखनी है और दही हमारा रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। यहाँ पर आप टमाटर भी शामिल कर सकते हैं, तीन चार बड़े टमाटर की प्यूरी, और बस इसको भुनने देंगे अच्छे से। और ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम chicken tikka के पीसेस ऐड कर देंगे। और यहीं पर ये मैंने फ्राई की हुई अनियन भी शामिल कर दिया। आप चाहें तो इसको पीस कर या क्रश कर कर भी डाल सकते हैं। मैंने इसको ऐसे ही शामिल कर दिया है। और इन सबको मैं एक बार अच्छे से चला लूँगी। और अब यहाँ हम पानी शामिल कर देंगे। अगर हमें ज़्यादा पतली gravy रखनी है तो पानी ठीक शामिल करना है और नहीं तो थोड़ा कम, जिससे कि चिकन एकदम लटपटा सा बन जाए। और बस इसको ढक के दस से पंद्रह मिनट पकने दूँगी अच्छे से। और ये देखिए उसके बाद दस पंद्रह मिनट के बाद इसको मैंने डिश आउट कर लिया है। और यहाँ पर ये मैंने धनिया पत्ती इसके ऊपर से डाल दी है। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें। और आप इसको तंदूरी रोटी, चावल या नान या सिंपल रोटी के साथ भी खा सकते हैं। और आप भी एक बार ज़रूर से इसको ट्राई कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपकी रेसिपी कैसी बनती है। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कीजिएगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
ये नहीं बोल पाई।